हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत फाइनली एक और merit list, final merit list, joining merit list जो है जारी कर दिया गया है। वीडियो के आगे देखेंगे कि फाइनली वो किस डिवीजन से जारी किया गया है, कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात कि आपको Stipend कितना देखने को मिलेगा, इसके साथ साथ कौन से ट्रेड वालों का जारी किया गया और आपको कब जाना है ज्वाइनिंग के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर आपको रेलवे से रिलेटेड हर तरह का छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा अपडेट प्रोवाइड किया जाता है। तो जितने भी छात्र यहाँ पे Final Merit List में सेलेक्टेड हुए होंगे सभी अपना आराम से नाम मिला लीजिएगा, हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सर्टेन कुछ ही कैंडिडेट है, ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पे शामिल नहीं किए गए। बाकी धीरे धीरे करके जितने भी रेस्ट बचे हुए सबका मेरिट लिस्ट एक के बाद एक आ रहा है। आप सभी का मुझे पता है बहुत सारे कैंडिडेट को डाउन है Western Railway को लेकर, वेस्ट सेंट्रल रेलवे को लेकर, ईस्टर्न रेलवे को। तो देखिए जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है या फिर कोई ऑफिशियली मुझे इन्फॉर्मेशन आ सकता है आता है या फिर कोई, कोई इन्फॉर्मेशन मुझे पता चलता है तो मैं तुरंत आप सभी को यहाँ पे इन्फॉर्म करने की पूरी से पूरी कोशिश करता हूँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पे फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिए ताकि रेलवे का पल पल का अपडेट आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह आपको कंटिन्यू वहां पे देखने को मिलते रहते हैं। वीडियो को लाइक करके सभी ग्रुप में शेयर करिए। तो चलिए सीधे चलते हैं इसके Final Merit List पे। तो देखिए ये जो आपका Final Merit List है, Joining Merit List है, ये आपका Western Railway की तरफ से रिलीज किया जा रहा है। आप सभी को पता है कि छत्तीस सौ बारह बारह पोस्ट पे जो वैकेंसी का प्रोसेस था अभी तक खत्म नहीं हुआ है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि Western Railway का जो ज्वाइनिंग का सिलसिला है वो अब आपका शुरू हो गया है। एक के बाद एक यहाँ पे जो Western Railway का छोटा छोटा जो ट्रेनिंग यूनिट है उन सभी का आपको Joining Merit List देखने को आ रहा। अगर ये बात करेंगे तो एमएमसीटी, यहाँ पे देख लीजिए एमएमसीटी Western Railway मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय मुंबई सेंट्रल दिनांक 10/3/2023 को रिलीज किया गया। और इस वीडियो में एक नहीं बल्कि हम दो मेरिट लिस्ट के बारे में बात करेंगे। आगे हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन सा ट्रेड का है, बस आपको यहाँ पे आराम से अपना नाम को मिला लेना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट में आपको क्या बोला गया है कि engagement of apprenticeship under the apprenticeship act electrical department. कौन सा है? Electrical department. इससे पहले हम लोगों ने भी एक यहाँ पे मेरिट लिस्ट देखा था कल की डेट में, वो अगर नहीं देखे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके फाइनली देख लीजिए कि धीरे धीरे करके आपका सारा ज्वाइनिंग का मेरिट लिस्ट रेलवे की तरफ से रिलीज किया जा रहा है। डीआरएम ऑफिस मुंबई सेंट्रल। अगर यहाँ पे बात करेंगे कि कौन कौन सा इसमें ट्रेड शामिल है तो ये सिर्फ एक ट्रेड का है, बाकी एक ट्रेड का हम और अभी दिखाएंगे इसी वीडियो में, ठीक है। एंड तक आप सभी बने रहिए। तो बात करते हैं कि ये जो कौन सा ट्रेड का है, तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि the following candidate has been found eligible for engagement as trade apprenticeship under the apprenticeship act 1961। अगर ट्रेड का बात करेंगे तो आप सभी देखिए वेल्डर ट्रेड, कौन सा वेल्डर ट्रेड के अंदर ये जो नोटिफिकेशन है वो रिलीज किया गया है। हालांकि जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट है वो बहुत ही कम कैंडिडेट है, मात्र 6 कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया गया है। कितना? मात्र 6 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है। और रिपोर्टिंग ऑफिसर देख लीजिए आपका सारा एमएमसीटी में है, किसी का बीएल में है, इस तरह करके आपको यहाँ पे जितने भी 6 कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं उन सभी का आपको यहाँ पे डेटा देखने को मिल रहा है। अभी हम इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आपको लेके जाएंगे और दिखाएंगे कि टोटल कितना भर्ती है और यहाँ पे कितना कैंडिडेट का मेरिट लिस्ट में नाम आया है, बाकी का कब तक आ सकता है। तो आप जैसा कि देख रहे हो कि अगर Stipend के बारे में हम आपको बताना चाहें तो आपको सतहत्तर सौ रुपया Stipend देखने को मिलेगा वेल्डर ट्रेड का। कितना? सात हजार सात सौ रुपया Stipend देखने को मिलेगा, जिसमें से आपका पंद्रह सौ रुपया काट लिया जाएगा और पंद्रह सौ रुपया काट कर जितना रेस्ट रहेगा वो सीधे आपके डायरेक्ट अकाउंट में आएगा। तो जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं उन सभी कैंडिडेट को जाके अपना रिपोर्ट कर देना है। देखिए यहाँ पे पूरा बताया गया अच्छी तरीका से कि after of pre engagement reporting officer as shown against his name above for one year training in welder trade, जिसमें गैस इलेक्ट्रिक दोनों शामिल है। तो जो भी आपको ऑफिसर को बोला गया है रिपोर्ट करने के लिए, वहां पे आपको जाके रिपोर्टिंग करना है। तो ये देखिए, ये आपका दूसरा लिस्ट है। पहला लिस्ट हम लोगों ने देखा वेल्डर ट्रेड का और ये दूसरा लिस्ट है। देखिए ये लिस्ट हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये जो है सभी कैंडिडेट को जारी किया जा रहा है, जितने कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड हुए हैं। तो ये ऑफिशियली नहीं है, तो जो ऑफिशियली रहता है उसी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलता है, जो ऑफिशियली नहीं आता है मेल पे आता है वो आपको सीधे आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। नौ तीन दो हज़ार तेईस के डेट में रिलीज किया गया है। यह भी आपका electrical department DRM office Mumbai central की तरफ से ही जारी किया गया है। इसमें भी आपको Stipend का बताएंगे। सबसे पहले कितने कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड है वो देख लीजिए। ट्रेड का बात करेंगे तो हम लोगों ने वेल्डर देखा, उसके बाद ये जो ट्रेड है आपका मैकेनिक आरएसी, क्या रेफ्रिजरेटर एंड मैकेनिक आरएसी का है, जिसका आपका Stipend का बात करें तो आठ हज़ार पचास रुपये Stipend दिया जाएगा। हम आपको बताएंगे कि कितना वैकेंसी है और टोटल यहाँ पे कितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है। तो एक पेज में सात कैंडिडेट को ही शॉर्टलिस्टेड किया गया है। Refrigerator and AC mechanic stipend आठ हज़ार पचास रुपया दिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए रिपोर्ट टू कंसर्न ऑफिसर, तो ये सारे ऑफिसर को आपको जाके रिपोर्ट करना है जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड हुए हैं उन सभी को। इसमें आपको serial number, registration number, name of the candidate, caste, selected as, किस कैटेगरी के तहत आप सेलेक्ट हुए हो, date of birth, reported officer और ट्रेड और आपको Stipend देखने को मिलेगा। क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पे अलग अलग ट्रेड का अलग अलग Stipend आप सभी को प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। हम लोगों ने यहाँ पे कितना ट्रेड को कवर किया, तो वेल्डर में हम लोगों ने देखा छः और यहाँ पे देखा कौन सा आरएसी, आरएसी में टोटल कितना कैंडिडेट थे सात। अब चलिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आपको लेके चलते हैं और वहां पे दिखाते हैं कि वैकेंसी इसका कितना था। तो देखिए हम Western Railway के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं और सीधे चलते हैं मुंबई सेंट्रल का जो यहाँ पे वैकेंसी टेबल है वो वैकेंसी टेबल पे चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि कितना वैकेंसी था और कितने कैंडिडेट को यहाँ पे Final Merit List में शामिल किया गया है। तो फाइनली हम आ गए, जिसमें हमको देखना है एमएमसीटी का, तो इसमें हम लोगों ने वेल्डर और यहाँ पे एक ट्रेड आरएसी। तो पहले वेल्डर का देखते हैं। तो वेल्डर कहता है टोटल वैकेंसी देखिए पच्चीस है, पर कैंडिडेट कितना सेलेक्ट किया गया वेल्डर में, मात्र छह कैंडिडेट, ठीक है। रेफ्रिजरेटर एंड एसी मैकेनिक से अगर बात करते हैं तो उसमें एक बार देख लेते हैं कितना वैकेंसी है। तो इसमें आपको देखने को मिलेगा, देखिए दस नंबर में है चौंतीस वैकेंसी, सोचिए चौंतीस वैकेंसी है, पर कैंडिडेट कितना शॉर्टलिस्टेड किया गया, आरएसी से मात्र सात कैंडिडेट, वेल्डर से कितना, मात्र छः कैंडिडेट। तो सोचिए आरएसी का वैकेंसी है चौंतीस, ठीक है, और वेल्डर का वैकेंसी है 25। देख सकते हैं आप सब यहाँ पे वेल्डर का वैकेंसी है 25 और आरएससी का है 34। फिर भी बहुत सारे कम कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया। टेंशन मत लीजिए, हो सके फर्स्ट फेज में इतने कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है, धीरे धीरे करके यहाँ पे सेकंड मेरिट लिस्ट भी आएगा। बस आपको क्या करना है, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे एमएमसीटी मतलब मुंबई सेंट्रल से वेस्टर्न रेलवे छत्तीस सौ बारह पोस्ट का फॉर्म अप्लाई किए थे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी उनका कंप्लीट हुआ, उन सभी को रेगुलर अपना मेल चेक करते रहना है, क्योंकि मेल के माध्यम से सभी कैंडिडेट को यहाँ पे इन्फॉर्म किया जा रहा है। बाकी अगर रेलवे की तरफ से कोई भी आपको अपडेट आता है तो जरूर जरूर हमें सेंड करिएगा। हमें सेंड करने के लिए आपको व्हाट्सएप नंबर जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो हमें ऑफिशियली मेल भी कर सकते हैं profit study two two at the rate Gmail dot com पर, ताकि आपके भेजे गए एक सिंगल मैसेज से हम ऑल ओवर इंडिया के जितने भी छात्र हैं सभी छात्रों को यहाँ पे इन्फॉर्म कर सके। बाकी यहाँ पे इस मंथ में आपका तीन से चार रेलवे डिवीजन का मेरिट लिस्ट आने वाला है, थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए, ठीक है। बहुत जल्द आपको मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगा। मेरिट लिस्ट जैसे ही आएगा सबसे पहले हम आपको इन्फॉर्म करने की पूरी से पूरी कोशिश करेंगे। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो मिलेगा आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।